Hello friends, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में प्लाजो के साइड में डिजाइन बनाएंगे। ये कटिंग मैंने कर ली है। कटिंग में आपको थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा ये वाला डिजाइन बनाने के लिए। हमें इसमें आसन की तरफ से जिस तरह से हम कटिंग करते हैं एक्स्ट्रा लेते हैं वो ले लेंगे, लेकिन हम साइड से नॉर्मली एक्स्ट्रा नहीं लेते हैं। लेकिन ये डिजाइन बनाने के लिए हमें साइड से वन इंच एक्स्ट्रा रखना पड़ेगा, तब हम ये डिजाइन बना पाएंगे, तभी हमारे प्लाजो की फिटिंग अच्छी आएगी। तो फ्रंट वाले पार्ट को हम अलग करके रख देंगे। तो जब भी कटिंग करो वन इंच आप एक्स्ट्रा रखना साइड वाली तरफ, तभी आप ये डिजाइन बनाना शुरू करना। ये हमारे बैक के दो पार्ट हैं, दोनों पार्ट पर हम ये डिजाइन बनाएंगे, तभी हमारे दोनों साइड में आएगा। ये डिजाइन बनाने के लिए हम ये पेपर पेस्टिंग या फ्यूजिंग पेपर जो भी आप बोलते हैं वो ले लेंगे और इसके किनारे किनारे पर इसको पेस्ट कर लेंगे पूरा नीचे तक। ये बैक के जो दोनों पार्ट है उन दोनों पार्ट पर हमें इसको पेस्ट करना है। या मैंने ये छोटे छोटे पीसेज लिए हैं, अगर आप एक लंबी स्ट्रैप लेना चाह रहे हो तो वो भी लंबी लेकर आप पेस्ट कर सकते हो। या मेरे पास छोटे छोटे पीसेज थे तो मैं उन्हीं को यहाँ पर पेस्ट कर रही हूँ। यहाँ मैंने बैक के दोनों पार्ट पर ये पेस्टिंग पेपर पेस्ट कर लिया है, चिपका लिया है। अब हमें कपड़े की दो लंबी पट्टियाँ लेनी है। इन पट्टियों की जो चौड़ाई है वो टू एंड हाफ इंच है। तो अब हम पहले यहाँ पर कट वर्क का डिजाइन बनाएंगे। तो उसके लिए मैंने एक ये बुकरम के पीस से पीस कट कर लिया है। यहाँ इसकी लंबाई है थ्री इंच और चौड़ाई है वन इंच। वन इंच से वन लाइन कम इसकी चौड़ाई है। इसको यहाँ पर रखेंगे, ऊपर से हाफ इंच छोड़ देंगे क्योंकि हमारा सिलाई में जाएगा, और उसके बाद रखेंगे। और ऐसे ही जैसे हमने ये पैटर्न कट कर रखा है और ये निशान लगाते हुए जाएंगे, ये पूरा नीचे तक हम अपने प्लाजो पर ये निशान लगा लेंगे। ये निशान हमने नीचे तक लगा लिए हैं। इस तरीके से निशान लगाओगे तो आपके निशान बिल्कुल एकदम से इक्वल आएंगे, इसलिए आप ऐसे ही कट करके पीस को फिर ये निशान लगाना। फिर जो ये हमने पट्टी ली है ये हम इसके ऊपर लगाएंगे और एक साइड से हम पट्टी को पहले ही फोल्ड करके सिलाई लगा लेंगे। ये मैं आपको सिलाई मशीन पर जाकर दिखाती हूँ कैसे लगानी है। ये जो हमारी पट्टी थी इसको हाफ इंच एक साइड से फोल्ड करना है और ये सीधी सिलाई हमको लगा लेनी है। ये सिलाई लगाने के बाद पट्टी को सीधी तरफ से रखेंगे और ये हमने जो निशान लगाए थे प्लाजो के बैक पार्ट पर उसको इसके ऊपर पट्टी के ऊपर रख लेंगे और जैसे जैसे हमने निशान लगा रखे हैं बिल्कुल निशान के ऊपर से हम सिलाई चलाते हुए जाएंगे।
ये सिलाई लगाने के बाद जो भी हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको एक पैर का मार्जिन रखेंगे और सारे कपड़े को, एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेंगे। और यहाँ पर जो भी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको काटने के बाद जो सबसे ज़रूरी काम है, जहाँ पर भी ये कॉर्नर बन रहे हैं यहाँ पर कट लगाना बहुत ज़रूरी है। और ये कट लगाते टाइम ध्यान रखें कि हमारी सिलाई कट ना हो। तो ये सारे कट लगा लेंगे तो इससे हमें, हम इसको सीधा करेंगे तो ये बड़ा आसानी से सीधा हो जाएगा। कट लगाने से हमारी फिनिशिंग आएगी। तो अब हम इसको सीधा कर लेंगे। जो भी हमने पट्टी लगाई थी ये हमारी रॉन्ग साइड में, उल्टी साइड में चली जाएगी। ये देखिए इस तरीके से ये हमारा आ जाएगा। और इसको सीधा करते टाइम आपको लगे कि यहाँ पर कॉर्नर में हमारा कपड़ा खिंचाव में आ रहा है तो पकड़कर इस तरीके से कर देंगे तो आप ये आपको ठीक हो जाएगा, यहाँ फिनिशिंग आएगी। तो इस तरीके से हम इसको सीधा कर लेंगे। और सीधा करने के बाद एक बार हम इस पर अच्छे से प्रेस लगा लेंगे। प्रेस लगाने से क्या होगा, ये हमारा अच्छे से सेट हो जाएगा और आगे जो सिलाई लगाएंगे वो लगाने में हमको आसानी रहेगी। और यहाँ मैं आपको एक बात बता दूँ, अगर आप कुछ भी सिलाई कर रहे हो या कुछ भी डिजाइन बना रहे हो तो जहाँ पर भी ज़रूरत हो आप प्रेस ज़रूर लगाइए। उससे आप खुद देखोगे कि आपके डिजाइन में कितनी फिनिशिंग आई है। तो वो आपको विदाउट प्रेस और प्रेस लगाकर आप करोगे तो वो दोनों में आपको डिफरेंस पता लग जाएगा। यहाँ पर प्रेस मैंने लगा ली अच्छे से। अब हम फ्रंट और बैक पार्ट को एक साथ अटैच करेंगे, एक साथ सिलाई लगाएंगे। तो ये मैंने फ्रंट पार्ट लिया, इस पर पहले ही हम इंटरलॉक कर लेंगे। ये इसकी उल्टी साइड है और ये सीधी साइड है। यहाँ पर फ्रंट और बैक दोनों पार्ट की सीधी साइड आपको ऊपर की तरफ दिखाई दे रही है। हम फ्रंट पार्ट को नीचे रखेंगे और जो हमने बैक कट वर्क बनाया है जिस पार्ट पर, उसको इसके ऊपर रखेंगे। फ्रंट पार्ट को इसके हाफ इंच नीचे दबाएंगे, जहाँ से हमारी सिलाई आएगी वहाँ पर, वहाँ तक, मतलब इसको हाफ इंच नीचे तक दबाना है, क्योंकि हमने मार्जिन रखते हैं हम कटिंग के टाइम हाफ इंच का पैंट में, तो वो हाफ इंच हमें इसके नीचे दबा देना है जहाँ से हमारी सिलाई आएगी। और इस तरह से रख लेंगे। इसके बाद ये देखिए ऊपर नीचे से हमारा एक साथ ये मिलकर आ जाएगा। अब यहाँ पर या तो आप पिन लगा लीजिए ताकि हमें सिलाई लगाने में आसानी रहे, या फिर इस तरीके से आपके पास फ्यूजिंग टेप है तो आप ये लगा लीजिए और ये लगाकर आप इस पर प्रेस लगाओगे तो ये हमारा कपड़ा आपस में चिपक जाएगा। तो यहाँ पर मैं पिन हटा के ये फ्यूजिंग टेप लगा लूँगी, ये इसके नीचे रखूँगी और अच्छे से प्रेस लगाकर इसको यहाँ पर चिपका लूँगी।
ये प्रेस लगाकर मैंने चिपका लिया है। अब हम इसके ऊपर सिलाई लगाएंगे। यहाँ पर हम ये सीधी सिलाई लगाएंगे। जहाँ तक हमारा कट वर्क का डिजाइन है उससे हम हाफ इंच दूरी पर रखेंगे और ये सिलाई हम लगा लेंगे। ये सीधी सिलाई हमने लगा ली है। अब हम कोई भी लेस लेंगे, यहाँ पर आप पतली लेस लेना, तो बारीक लेस ले लेंगे और इसको जो हमने कट वर्क बनाया है उसके नीचे रखते हुए जाएंगे और ये सिलाई लगाएंगे, किनारे से सिलाई लगाते जाएंगे। ये सिलाई आप फिनिशिंग के साथ लगाएं, फिनिशिंग के साथ लेस अटैच करें। लेस लगने के बाद ये हमारा इस तरीके से दिखाई देगी। और यहाँ पर ये देखिए पूरे में लेस लगाने के बाद उल्टी साइड से ये हमारा लुक है, फिनिशिंग है हमारी कितनी अच्छी। और ये सीधी साइड से ये हमारा इस तरह से डिजाइन है, ये इस तरीके से डिजाइन आएगा। पहनने के बाद हमारा ये साइड में आएगा, पूरा लुक देगा हमारा। और ये मैंने दोनों पीस पर बना लिया है, यहाँ पर आप देख सकते हो दोनों साइड मैंने बनाकर तैयार कर लिया है। यहाँ पर मैं आपको इसका पहनकर भी इसका लुक दिखाऊंगी कि कैसा आएगा। अगर आप इस पैंट की फुल कटिंग और stitching की वीडियो भी देखना चाहते हो तो आपको मेरे चैनल पर इसकी फुल कटिंग और stitching की वीडियो भी मिल जाएगी।
अगर आपको ये डिजाईन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करके वीडियो को शेयर ज़रूर कर देना। Thank you.